ग्लोबल एनकैप का तो आपको पता ही है कि इसने फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग जो है वो अचीव कर रखी है। पेट्रोल में सिर्फ आपको पचास हज़ार रुपये का डिफरेंस सीधा सीधा देखने को मिलेगा। दोस्तों, अगर आप 15 लाख के बजट में एक एसयूवी देख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। बस आप वीडियो को जो वो एंड तक कंप्लीट देख लेना। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे Mahindra Scorpio N के बेस वेरिएंट जो कि है जेड टू, और उसमें हम बात करेंगे इसके डीजल वेरिएंट की। डीजल और पेट्रोल दोनों ही फ्यूल ऑप्शन आपको इसमें मिल जाते हैं और इस वेरिएंट में आपको कौन सा इंजन मिलेगा, इसमें कंफर्ट एंड कन्वीनियंस क्या रहने वाला है, सारी बातें इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी बीच में छोड़ के ना जाएं, क्योंकि ये वीडियो अगर आप 15 लाख के बजट में कार देख रहे हैं तो बहुत ही अच्छा आपके लिए हो सकता है। सबसे पहले हम बात करते हैं डायमेंशंस की। डायमेंशंस में फ्रेंड्स इसकी लेंथ है छियालीस सौ बासठ एम एम, विड्थ है उन्नीस सौ सत्रह एम एम, हाइट है अठारह सौ सत्तावन एम एम और सीटिंग कैपेसिटी है इस कार में आपको छः या सात की मिल जाती है। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो अनलेडन इसका ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ सत्तासी एम एम का, जो कि काफ़ी सही है। व्हील बेस की बात करें तो सत्ताईस सौ पचास एम एम का व्हील बेस इसमें आपको मिल जाएगा और कर्व वेट है इसका 1880 किलो, मतलब लगभग दो टन के आसपास जो है वो इसका कर्व वेट होगा। अब बात करते हैं फ्रेंड्स हम इसके कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के फीचर्स की, हमें जेड टू डीजल में क्या-क्या मिल जाता है। तो इसमें आपको कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के जो फीचर हैं वो हैं power steering, power windows front, power windows rear, मतलब ऑल फोर पावर विंडोज़ आपको मिलने वाली हैं। AC, heater, adjustable steering, low fuel warning light, accessory power outlet, rear reading lamp, rear seat headrest, adjustable headrest मिलेंगे आपको फ्रंट के, rear AC vent, rear parking sensor, keyless entry और यूएसबी चार्जर आपको फ्रंट में मिल जाएगा। ये इसके कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के मतलब मिनिमल से फीचर हैं, लेकिन काफ़ी यूजेबल फीचर्स हैं। आपको इस बजट में फ्रेंड्स इतनी बड़ी कार और महिंद्रा का ट्रस्ट मिल रहा है, जिसके साथ आपको जो बेसिक फीचर्स हैं वो भी दिए जा रहे हैं। अब इंटीरियर की बात करते हैं तो इसमें आपको tachometer, electronic multi trip meter, fabric upholstery, glove compartment, digital clock, digital odometer और ड्यूअल टोन डैशबोर्ड आपको देखने को मिल जाएगा। जो महिंद्रा की फिट एंड फिनिश है वो काफ़ी बढ़िया है, मैंने खुद पर्सनली इसको एक्सपीरियंस किया हुआ है। मतलब बी एस सिक्स में जो भी नई कार आ रही है उनका जो इंटीरियर है वो काफ़ी बढ़िया अब ये महिंद्रा आपको प्रोवाइड करती है। अगर एक्सटीरियर फीचर्स की बात करें तो एडजस्टेबल हेडलाइट्स मिलेंगी और आउटसाइड रियर व्यू मिरर होंगे ओ आर वी एम, उस पर आपको टर्न इंडिकेटर बेस वेरिएंट से ही मिल जाते हैं। इसी के साथ आपको इंटीग्रेटेड एंटेना दिया गया है। एलईडी टेल लाइट आपको मिलने वाली है। और टायर प्रोफाइल की अगर मैं बात करूं तो टायर प्रोफाइल है इसका, और टायर प्रोफाइल की बात करें तो टायर प्रोफाइल है इसका दो सौ पैंतालीस बाई पैंसठ आर सत्रह, यानी सेवनटीन इंच का आपको व्हील मिल जाएगा। और टायर जो है वो आपको ट्यूबलेस रेडियल टायर मिलने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपने होंडा सिटी का जो मैनुअल ट्रांसमिशन वाला वेरिएंट है, जो सेकंड बेस वेरिएंट है, उसकी वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में आ रहे लिंक से आप जाके देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। और इसी के साथ आपको जो वी एक्स वेरिएंट है सी वी टी में यानी ऑटोमेटिक में, उसका भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और आई बटन में भी दोनों का लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। अगर आप एक सेडान सेगमेंट देख रहे हैं 15 से 20 लाख के बजट में, तो आपके लिए होंडा जो है वो बहुत ही अच्छा पैकेज प्रोवाइड कर रही है। अब फ्रेंड्स बात आती है इसके एंटरटेनमेंट और कम्युनिकेशन पार्ट की कि हमें कोई म्यूज़िक सिस्टम वगैरह मिलता है। तो फ्रेंड्स बेस वेरिएंट है, फिर भी आपको इसमें म्यूज़िक सिस्टम जो है वो मिल जाता है, जिसमें आपको रेडियो, चार स्पीकर मिल जाएंगे, फ्रंट में दो और रियर में दो। इंटीग्रेटेड टू डी ऑडियो सिस्टम मिल जाएगा, जिसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाएगी, ऑक्सपोर्ट मिल जाएगी और आपको टच स्क्रीन मिलती है, आठ इंच की टच स्क्रीन मिलती है, लेकिन एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले इसमें नहीं मिल पाता। ठीक है, चार स्पीकर टोटल इसमें मिल जाते हैं, कोई भी ट्विटर का ऑप्शन नहीं है। अब फ्रेंड्स बात आती है उस पार्ट की जिसके लिए अब महिंद्रा जो है वो बिल्कुल ही सर चढ़ के बोलती है, महिंद्रा की जो ब्रांड वैल्यू है वो, और वो है सेफ्टी। टाटा और महिंद्रा जो कि इंडियन ब्रांड्स हैं और फिर हमें इतना अच्छा जो है वो सेफ्टी पैकेज प्रोवाइड करती हैं, बहुत ही बढ़िया सेफ्टी हमें देती हैं इतने अच्छे प्राइस पे। तो देख लीजिए सेफ्टी फीचर्स में हमें क्या-क्या मिल जाता है। ग्लोबल एनकैप का तो आपको पता ही है कि इसने फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग जो है वो अचीव कर रखी है। अगर सेफ्टी फीचर्स की मैं बात करूं तो इसमें आपको A B S, E B D, central locking, power door locks, child safety locks, दो एयरबैग मिल जाएंगे आपको ड्राइवर साइड और पैसेंजर साइड। साइड के एयरबैग्स आपको नहीं मिलेंगे जो कि आपको अपर वेरिएंट्स में मिल जाते हैं। Rear seat belts, adjustable seats, crash sensor, electronic stability control और एंटी पिंच पावर विंडो आपको मिलेगी ड्राइवर साइड वाली। इसी के साथ आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट जो है वो भी मिल जाता है। ये कुछ सेफ्टी फीचर हैं जो आपको महिंद्रा बेस वेरिएंट से ही प्रोवाइड कर रही है। तो ये हो गई कंप्लीट इसकी स्पेसिफिकेशन फ्रेंड्स। अब बात करते हैं हम इसके इंजन एंड ट्रांसमिशन की। इंजन हमें कौन सा मिलता है, कितनी पावर प्रोड्यूस करेगा वो देख लीजिए। इंजन आपको मिलता है एम हॉक, जो कि महिंद्रा का बहुत ही फेमस इंजन है, बहुत ही पावरफुल इंजन है, जो कि बहुत सी गाड़ियों में लगातार यूज़ करती आ रही है। और ये आपको मिलेगा 2.2 लीटर्स का, यानी इक्कीस सौ अट्ठानवे सीसी का आपको एम हॉक इंजन मिल जाता है, डीजल इंजन, जिसमें आपको 130 बी एच पी की पावर प्रोड्यूस करके देगा सैंतीस सौ पचास आर पी एम पे और 300 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको मिल जाएगा 1500 से 3000 आर पी एम पे। चार सिलेंडर इंजन ये होगा, जिसमें आपको टर्बो चार्जर का ऑप्शन भी दिया गया है, यानी टर्बो चार्ज इंजन ये होने वाला है। अगर ट्रांसमिशन की बात करें तो इसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाएगा। जेड टू वेरिएंट में आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिल रहा है, जिसमें आपको टू व्हील ड्राइव का ऑप्शन दिया गया है। ये गाड़ी आपको फोर व्हील ड्राइव के साथ भी मिल जाएगी, लेकिन उसके लिए आपको अपर वेरिएंट्स में जाना पड़ेगा। अगर फ्रेंड्स बात करें इसकी माइलेज की यानी फ्यूल एफिशिएंसी की, तो अगर आप फ्यूल को ज़्यादा देखते मतलब माइलेज को ज़्यादा देखते हो तो हो सकता है इसमें आप थोड़े से निराश हो जाओ। और निराश होना तो नहीं चाहिए क्योंकि इतनी बड़ी गाड़ी है, दो टन के आसपास इसका कर्व वेट आपको मिल जाता है। अनलेडन है ये, अगर आप इसमें कुछ पैसेंजर बैठते हैं तो वो बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स माइलेज के साथ थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ तो आपको करना पड़ेगा। ये गाड़ी यानी महिंद्रा, इसमें आपको 11 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज जो वो कंपनी इसमें क्लेम करके देती है सिटी के लिए, और अगर आप हाईवे पे जाते हैं तो वहाँ आपको 13 किलोमीटर की माइलेज कंपनी क्लेम करके दे रही है, जो कि आपके लिए कम हो सकती है क्योंकि बजट तो ठीक है, 15 लाख में आपको और भी गाड़ियाँ मिल जाएंगी जो कि इससे काफ़ी बढ़िया माइलेज जो वो निकाल के देती हैं इसी पावर रेशियो के साथ। लेकिन आप ये देखिए कि गाड़ी कितनी बड़ी है ये, ठीक है, तो उसके हिसाब से इसकी माइलेज इतनी ही रहने वाली है, इंजन के हिसाब से इतनी ही रहने वाली है। लेकिन फ्यूल टैंक है वो आपको 57 लीटर्स का मिल जाएगा। अगर सेफ्टी में एक छोटा सा पॉइंट और ऐड करूँ मैं तो वो है इसका disc brake part. Disc brake मतलब वेंटिलेटेड डिस्क मिल जाते हैं चारों, फ्रंट में भी और रियर में भी, जिसमें आपकी जो ब्रेकिंग है वो काफ़ी इन्हेंस हो जाती है। और स्टीयरिंग जो है वो इसमें आपको हाइड्रोलिक मिलेगा, टिल्ट आपको एडजस्टमेंट उसमें मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स ये थी कंप्लीट जानकारी Mahindra Scorpio N Z two variant की, जो कि आपको डीजल में मिल जाता है। अगर फ्रेंड्स बात करें इस वेरिएंट के प्राइस की, तो ये वेरिएंट आपको तेरह लाख पचपन हज़ार पाँच सौ रुपये से स्टार्ट होता हुआ नज़र आएगा न्यू दिल्ली में, और आरटीओ, इंश्योरेंस, अदर सारे चार्जेस जोड़ करके ये गाड़ी आपको सोलह लाख दस हज़ार में ऑन रोड मिल जाएगी। लेकिन जहाँ तक मैंने देखा है कि इसमें कुछ ऑप्शनल और अदर चार्जेज हैं जो कि आपको लगभग नब्बे हज़ार के आसपास इसमें कॉस्ट ऐड करते हुए नज़र आएंगे। तो अगर आप उनको रिजेक्ट करते हो और थोड़ी सी आप डिस्काउंट की डिमांड करते हो तो ये गाड़ी आपको 15 लाख के अंदर मिल जाएगी। और फ्रेंड्स अगर हम इसका पेट्रोल का प्राइस देखें तो पेट्रोल में सिर्फ आपको पचास हज़ार रुपये का डिफरेंस सीधा सीधा देखने को मिलेगा। इसके अलावा कोई भी ज़्यादा डिफरेंस आपको पेट्रोल में नहीं मिलेगा। अब फ्रेंड्स इसके कलर ऑप्शन हम देख लेते हैं कि जेड टू वेरिएंट में हमें कौन से कौन से कलर ऑप्शन मिलते हैं। तो फ्रेंड्स ये बेस वेरिएंट है, इसमें आपको सिर्फ तीन कलर देखने को मिलेंगे, जो कि है नेपोली ब्लैक, डेजलिंग सिल्वर और एवरेस्ट वाइट। ये तीन कलर जो हैं वो आपको इसके बेस वेरिएंट में देखने को मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी कंप्लीट जानकारी Scorpio N Z two diesel manual transmission seven seater के बारे में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो 15 लाख के अंडर एक बहुत ही अच्छी एसयूवी देख रहे हैं, तो ये उनके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। अगर आपने हमारी लेटेस्ट वीडियो जो कि है Honda City V X variant C V T में, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आपको उसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वीडियो भी ज़रूर चेक करिए। वो गाड़ी भी बहुत ही बढ़िया आपको पैकेज प्रोवाइड कर रही है।